गाइस इस वीडियो में हम लोग implementation of queue using array देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले थ्योरी देख लेते हैं, then next video में इसका एग्जांपल देखेंगे। सो, हमारे पास एक Array है जिसका कैपेसिटी हम लोगों ने फाइव दिया हुआ, इंडेक्स हम लोगों ने फाइव दिया हुआ, यानी कि ये पाँच इंटीजर वैल्यू को होल्ड कर सकता है। तो ये हमारा Array आ गया पाँच, जिसमें कि बॉक्सेस आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है कि initially when the queue is empty, queue is empty मतलब Array में कोई भी एलिमेंट नहीं है, Array हमारा खाली है। The value of both front and rear will be minus one. Front और रियर क्या होता है? फ्रंट और रियर रियर क्या होता है आपको पता है? फ्रंट जो है आपके Queue के फ्रंट को हमेशा पॉइंट करेगा और रियर जो है बाय वन इंक्रीज करता जाएगा और आपके रियर को हमेशा पॉइंट करेगा, ठीक है। तो जब आपके Array में कोई एलिमेंट नहीं है, मतलब आपके Queue में कोई इंसान नहीं है, Queue में कोई लगा ही नहीं है, तो मतलब Queue खाली है, Array खाली है, तो उस केस में माइनस वन होगा रियर और फ्रंट दोनों का वैल्यू, ठीक है। यानी कि आपका Queue एम्प्टी है तो इसका मतलब ये है कि रियर माइनस वन है और फ्रंट आपका माइनस वन है। ये आपका फ्रंट माइनस वन हो गया और ये आपका रियर माइनस वन हो गया। ये किसी को भी पॉइंट नहीं कर रहा है, Array के किसी भी एलिमेंट को नहीं पॉइंट कर रहा है। तो आप देख पाएंगे कि ये ब्लैंक में पॉइंट है तो ये एम्प्टी है, अब इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है। For insertion the value of rear is incremented by one. याद रखिएगा कि रियर का जो वैल्यू है बाय वन इंक्रीज करना है and the element is inserted at the new rear position. तो मान लीजिए कि हम लोग एक इंसर्ट कर रहे हैं एलिमेंट, इन Queue ऑपरेशन कर रहे हैं टेन इंटीजर वैल्यू। तो इस केस में क्या होता है, जब पहली बार आप जब Array में कोई इंटीजर वैल्यू फिर जो भी एलिमेंट है आपका उसको इंसर्ट करते हैं, तो यहाँ सिर्फ रियर इंक्रीज नहीं होता है बल्कि फ्रंट और रियर दोनों ही इंक्रीज होता है। Because जब आपका खाली था तो कोई नहीं था, लेकिन अगर कोई एक पहली बार आया हुआ है तो फ्रंट भी आपका इंक्रीज होगा और आपका रियर भी इंक्रीज होगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना चाहिए, सिर्फ पहली बार होता है जब कोई आपके Queue में पहली बार आता है एलिमेंट तब। तो आपने टेन को इंसर्ट किया, टेन आप इंसर्ट कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि रियर को एक इंक्रीज करना है और फ्रंट को इंक्रीज करना है। फ्रंट को सिर्फ एक बार इंक्रीज किया जाता है जब पहली बार आपका कोई एलिमेंट इंसर्ट होता है। फर्स्ट, वेरी फर्स्ट एलिमेंट जब का, जब आपका इंसर्ट होता है आपके Queue में, तब सिर्फ फ्रंट को इंक्रीज किया जाता है, ध्यान रहे इस बात की। तो हम लोगों ने दोनों को इंक्रीज किया और हमारा टेन यहाँ इंसर्ट हो गया। अब एक और इंसर्ट, एक और इन Queue ऑपरेशन हम लोग कर रहे हैं जिसमें कि थर्टी हमें करना है। तो इस केस में क्या होगा कि सिर्फ रियर का जो वैल्यू है बाय वन इंक्रीज करेगा और थर्टी आप यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं। फ्रंट जहाँ का वहीं रहेगा क्योंकि फ्रंट अभी भी टेन ही है, ठीक है।
उसके बाद एक और अगर आप इंसर्ट करते हैं 90 मान लीजिए इंसर्ट किया, तो हमें सबसे पहले इंक्रीज करना है रियर को, देन हम 90 को यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं। उसी तरीके से फिर अगर आपको इंसर्ट 20 करना है तो आपको सबसे पहले इंक्रीज करना है रियर को, देन आप न्यू पोजीशन पर रियर के न्यू पोजीशन पर एलिमेंट को इंसर्ट कर सकते हैं। उसी तरीके से एक और अगर आपको इंसर्ट करना है मान लीजिए 70, तो आप इंसर्ट पहले इंक्रीज करेंगे रियर को, देन आप 70 इंसर्ट कर सकते हैं। अब देखेंगे कि Array का जो साइज था 5 हम लोगों ने दिया हुआ था वो पूरी तरीके से फुल हो चुका है। तो अब आप इसमें कोई भी एलिमेंट इंसर्ट नहीं कर सकते हैं, ये ओवरफ्लो हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हम लोग चेक करेंगे कि ऐसे हम लोग चेक करते हैं कि फुल हुआ या नहीं इस फुल के थ्रू, तो मैं आपको कोड में बता दूंगा, ठीक है। ओके, अब हम लोग क्या करते हैं कि देखते हैं कि डिलीशन कैसे होता है। डिलीशन मतलब dequeue operation. For deletion the element of sorry for deletion the element at front position is deleted. हम लोग जानते हैं कि ये Queue है, Queue का मतलब होता है कि बैक एंड से इंसर्शन होगा लेकिन डिलीशन इसके फ्रंट एंड से होगा। तो the element at front position is deleted and the value of front is incremented by one, यानी कि एलिमेंट को सबसे पहले आपको हटा देना है, डिलीट कर देना है, देन फ्रंट को इंक्रीज कर देना है। जैसे कि हमें डिलीट करना है 10, तो हम क्या करेंगे कि 10 को हटा देंगे, देन फ्रंट में अब कोई नहीं है तो फ्रंट में किसी न किसी को बनाना पड़ेगा, मतलब एक बंदा बात करके चला गया तो अब इसको मौका मिलेगा, तो फ्रंट इंक्रीज कर जाता है बाय 1। इसी तरीके से अगर आपको फिर से 30 को अगर डिलीट करना है तो 30 को सबसे पहले हटाना है, देन फ्रंट को हम इंक्रीज कर देंगे बाय 1, सॉरी यहाँ 2 होना चाहिए था, ठीक है, ये 2 है बाय 1, ये मैंने गलत लिखा हुआ है तो इसको हम लोग ये 2 हो जाएगा, ठीक है, यहाँ मैंने इसको करेक्ट करेक्शन नहीं किया, ये 2 हो गया, ठीक है। उसी तरीके से अगर आप 90 को डिलीट करेंगे तो फिर 90 डिलीट कीजिए, फिर इसको बाय 1 इंक्रीज कीजिए, फ्रंट आपका 3 हो जाएगा। फिर इसी तरीके से 70 को आप डिलीट करते हैं तो फिर से आपका जो फ्रंट है वो यहाँ आएगा और ये आपका हो जाएगा फ्रंट इक्वल 4। तो दो तीन चीज़ें हम यहाँ से देख सकते हैं कि फ्रंट और रियर अगर इक्वल होता है तो आप लास्ट एलिमेंट में है, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि फ्रंट और रियर अगर इक्वल होता है तो आपके Array में या फिर Queue में सिर्फ एक एलिमेंट है, ठीक है। लेकिन इसका एक गलत इफेक्ट ये पड़ता है कि फ्रंट और रियर जो है वो इक्वल यहाँ भी होता है जब ये एम्प्टी होता है तब, ये माइनस वन और ये माइनस वन। तो ये कंक्लूजन थोड़ा सा गलत लगने लगता है कि जब फ्रंट और रियर दोनों इक्वल हो, यानी कि अगर यहाँ भी फ्रंट आ जाता है तो फ्रंट इक्वल हो जाएगा 4, तो फ्रंट इक्वल 4 रियर इक्वल 4, तो हम लोग कहते हैं कि एक ही एलिमेंट है क्योंकि सारे एलिमेंट जा चुके हैं, डिलीट हो चुके हैं। तो ये कंक्लूजन थोड़ा सा गड़बड़ लगता है, इसके बारे में हम लोग बाद में पॉसिबल होगा तो डिस्कस करेंगे। एक क्वेश्चन ये आती है कि यहाँ जो हम लोगों ने किया इंसर्शन, जैसे कि इंसर्ट किया, इंसर्ट किया, इंसर्ट किया, इंसर्ट किया, इंसर्ट किया, तो इंसर्ट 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 हम लोगों ने पांच एलिमेंट के लिए यहाँ जगह रखा हुआ था, तो हम लोगों ने इंसर्ट पांचों को किया। क्या ये ज़रूरी है कि ये सबसे पहले आपको पांचों को इंसर्ट करना उसके बाद ही आपको डिलीट करना है? जी नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर आपने साइज अगर फाइव दिया हुआ है, अगर आपने साइज अगर आपने फाइव दिया हुआ है, ये हम लोग कर लेते हैं एक दो तीन चार पाँच, ओके। अगर आपने साइज फाइव दिया हुआ है, जैसे ज़रूरी नहीं कि आप इसको फुल करेंगे उसके बाद ही आप डिलीट का ऑपरेशन करेंगे या डी क्यू का ऑपरेशन करेंगे। आपने यहाँ टेन इंसर्ट किया, आपने यहाँ थर्टी इंसर्ट किया, आपने यहाँ नाइन्टी इंसर्ट किया। अगर आप चाहें तो आप फिर अब अभी ही इसको बिना फुल किए ही डिलीट का ऑपरेशन कर सकते हैं। आप टेन को डिलीट कर दीजिए। मेरे कहने का तात्पर्य बस इतना है कि आपको अपने मन में ये डाउट बिल्कुल नहीं रखना है कि सबसे पहले मुझे Array को फुल करना पड़ेगा उसके बाद ही मैं डिलीट का ऑपरेशन कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये आपके मन में डाउट नहीं होना चाहिए। अभी अगर इस इसकी अगर एक कमजोरी की बात करें तो वह यह है कि जैसे कि इसको आपने डिलीट किया, इसको आपने डिलीट किया, तो यहाँ पर आप डेटा नहीं रख सकते, ये जगह हमेशा खाली ही रहेगा। इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। ओके, सो बस इतना ही अभी फिलहाल के लिए रखते हैं कि implementation of queue using array, और नेक्स्ट वीडियो में इसका प्रोग्राम देखेंगे। Thanks for watching.